दामाद है वो पाकिस्तान का।
तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करता हूं कि आप अच्छे होंगे। तो आज हम जिस एक्टर के बारे में बात करने जा रहे हैं, उनको हिंदुस्तान का बच्चा बच्चा जानता है, उन्हें किसी पहचान की ज़रूरत नहीं है। आप समझ ही गए होंगे कि हम किस एक्टर की बात कर रहे हैं, वो सिर्फ एक ही है, one and only Sunny Deol sir. हम उनकी upcoming फिल्म गदर मूवी के बारे में बात कर रहे हैं। Sunny Deol और अमीषा पटेल की ब्लॉकबस्टर फिल्म गदर 22 साल के बाद एक बार फिर सिनेमाघरों में दस्तक दे रही है। गदर के ट्रेलर को सोशल मीडिया पर शानदार रिस्पांस मिल रहा है। Sunny Deol और अमीषा पटेल की ऐतिहासिक फिल्म गदर एक प्रेम कथा एक बार फिर सिनेमाघरों में गदर मचाने वाली है। आज फिल्म का दमदार ट्रेलर रिलीज हुआ है, जिसे देखकर दर्शकों के रोंगटे खड़े हो गए। गदर एक प्रेम कथा को रिलीज हुए भले ही 22 साल हो चुके हैं, लेकिन जब आज इसका ट्रेलर दोबारा रिलीज हुआ तो सोशल मीडिया पर इसे एक बार फिर वैसा ही रिस्पांस मिला जैसे किसी नई फिल्म को मिलता है। फिल्म के 2 मिनट 21 सेकंड के ट्रेलर को देखने के बाद फैंस इसका बेसब्री से इंतजार करने लगे हैं। गदर एक प्रेम कथा के ट्रेलर की शुरुआत मशहूर डायलॉग अशरफ अली आपका पाकिस्तान जिंदाबाद है, इससे हमें कोई ऐतराज नहीं, लेकिन हमारा हिंदुस्तान जिंदाबाद है, जिंदाबाद था और जिंदाबाद रहेगा से हुई, जिससे सुनते ही फैंस की पुरानी यादें ताज़ा हो गईं। इस फिल्म के डायलॉग्स लोगों को आज भी याद हैं। फिल्म के ट्रेलर में दिखाया गया है कि कैसे तारा सिंह अपने प्यार सकीना को पाकिस्तान से वापस लाने के लिए लोगों से लड़ जाता है। के ट्रेलर की शुरुआत मशहूर डायलॉग अशरफ अली आपका पाकिस्तान जिंदाबाद है, इससे हमें कोई ऐतराज नहीं, लेकिन हमारा हिंदुस्तान जिंदाबाद है, जिंदाबाद था और जिंदाबाद रहेगा से हुई, जिससे सुनते ही फैंस की पुरानी यादें ताज़ा हो गईं। इस फिल्म के डायलॉग्स लोगों को आज भी याद हैं। फिल्म के ट्रेलर में दिखाया गया है कि कैसे तारा सिंह अपने प्यार सकीना को पाकिस्तान से वापस लाने के लिए लोगों से लड़ जाता है। उद्धरण अनिल शर्मा के निर्देशन में बनी गदर एक प्रेम कथा 15 जून 2001 को रिलीज हुई थी। 22 साल के बाद फिल्म के मेकर्स इसे दोबारा रिलीज कर रहे हैं ताकि फिल्म gadar 2 देखने से पहले लोग इसकी पहली कहानी देख लें। बता दें कि gadar 2 The Katha Continues का निर्देशन भी अनिल शर्मा ने ही किया है। gadar 2 11 अगस्त को सिनेमाघरों में रिलीज हो रही है। इस फिल्म में एक बार फिर Sunny Deol और अमीषा पटेल की जोड़ी दर्शकों को देखने को मिलेगी। फिल्म की शूटिंग के दौरान इसके कुछ वीडियोज लीक हुए थे, जिसमें Sunny Deol नजर आ रहे थे। आप हमें अपना प्यार ऐसे ही देते रहे, आपके प्यार की वजह से ही हम इतना कुछ कर पाते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करो, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करो। हम आपके लिए ऐसी और वीडियो लाते रहेंगे। Thank you for watching.